उडिशा में बीजू जनता दल अध्यक्ष नवीन पतनायक ने बुद्वार को सीम पद से स्तीफा दे दिया उन्होंने भुवनेशुर में राजभवन जाकर राज़िपाल रगुवर्दास को अपना स्तीफा सौपा नवीन पतनायक पिछले 24 साल से राजवे के मुख्य मंत्री थे मंगलवार 4 जून को लोगसभचुनाव के साथ उडीशा में विधान सभचुनाव के भी नतिज्ज़े आए लोगसभचुनाव में यहां 21 में से 20 सीटे बीजेपी को मिली और एक कॉंग्रिस को विधान सभचुनाव में भी यहां बीजेपी ने बाजी मार ली 147 सीटों में से 78 सीटों पर बीजेपी ने जीत हासल की बीजेडी को सर्फ 51 सीटे मिली राजी में पीए मोधी का जादू चल गया बहुमत के साथ बीजेपी ने उडिशा में जीत हासल की आप बीजेपी पहली बार पूर बहुमत से अकेले सरकार बनाएगी भाजपा ने अब तक मुख्यमंत्री किया एलान नहीं किया है पार्टी ने नरेंद्र मोदी के चहरे पर ही चुनाव लड़ा था बहुत जल भाजपा नहीं सरकार बनाने का दावा पेश कर सकती है वधान सबस चुनाव में सीम पतनायक ने दो सीटों से खड़े थे एक हिंजली और दूसरी कांताबाजी हिंजली वधान सबस सीट सीम पतनायकी पारबारिक सीट है हिंजली सीट पर उन्होंने बीजपी के शिशिर कुमार मिश्रा को 4636 बोटों से हराया तो वहीं कांताबाजी में उन्हें हार कमू देखना पड़ गया बीजपी के लक्षमन बाग कांताबाजी सीट से जीत गए उन्होंने 16344 भारी मतों से नवीन पतनायक को पराजित किया लक्षमन को 9876 बोट मिले सीम नवीन पतनायक को 74,543 बोट मिले आयो के आकड़ों को देखे तो उडिशा विधान सभाचुनाव में कॉंग्रेस ने 14 सीटे जीती जबकि माकपा को 1 सीट मिले निर्दली उमिद्वारों ने 3 सीटे जीती आकड़ों पर नज़र डारें तो बीज़द ने 2019 के विधान सभाचुनाव में 113 सीटे भाच्पा ने 23 कॉंग्रेस ने 9 सीटे जीती थी भाच्पा बीज़दी गटबंदन 2009 में उडिशा में सत्ता में आया और नवीन पतनायक मुख्यमंत्री बने साल 2009 में बीज़दी ने दोनों दलों की बीच सीट बटबारे पर बाचीत पिफल होने के बाद अपने 11 साल पूराने रिष्टे को भी तोड़ दिया था पतनायक ने राजी में इसके बाद हुए चुनावों में जीत हासल की थी दिल्चस्प ये है कि दोनों दलों की बीच सीट बटबारे पर बाचीत इस साल के लोकसभा और विधान सभा चुनावों से पहले भी शुरू हुई थी लेकिन ये विफल रही इस बार बीज़दी सुप्रीमों अपनी पार्टी को जीत नहीं दिला पाए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने मंगलवार को उडिशा के लोगों का धन्यवाद दिया और उन्हें आश्वासन दिया कि उनकी पार्टी उनके सपनों को पूरा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी एक्स पर एक संदेश में प्रधान मंत्री ने कहा कि धन्यवाद उडिशा ये शुशाशन और उडिशा की अनूठी संस्कृती का ज्यश्न मनाने की शांदार जीत है बीजबी लोगों के सपनों को पूरा करने और उडिशा को प्रगती की नई उचायों पर ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी मोदी ने कहा कि उडिशा चुनावों में भाजपा के महनती कारिकरताओं के प्रयासुक पर बहुत गर्व है इसकी साथ उडिशा में बीजबी के प्रदेश अध्यक्ष मनमोहन शामन ने भी प्रतिक्रिया दी कहा कि उडिशा के जुनता का धन्यवाद उन्होंने बीजबी को जितवाया है कहा कि उडिशा के लोगों ने परिवर्तन का मूड बना लिया है ये प्रधानमंजी मोधी पर लोगों का विश्वास है इसलिए उन्होंने बीजेपी को बोर्ट दे कर विजेई बनाया